हेलो प्रेंट्स आज की हम वीडियो में नदी के कुछ महत्रपूर्ण पॉइंट्स पड़ेंगे फर्स्ट हमारा सिंदु नदी जो आपको इस्क्रीन पर दिख रहा है जो इसकी जो लंबाई है जो आपको दिख रहा है हाँ पर वो 280-2880 किलोमीटर है और इसका जो उद्धि बार जील के निकड साहक नदी इसकी तिबबत सतलूज ब्याद जहलम चिनाब रावी सिंगार गिलगित स्योग जम्मू एंड कस्मीर आपको इतने सारे दिख रहे हैं यह हमारी सिंदु नदी की महत्रपूर्ण के पॉइंट है उद्गमिस्तर है सेकिंड हम चलते हैं जहलम नदी है जिसकी लंबाई जिसकी लंबाई की हम बात करें जिसकी लंबाई कितनी है 720 यह रेड सरकल के अंदर देगो 720 किलो मीटर है उद्गमिस्तर सेशनाग जीन जम्मू एंड कस्मीर सहक नदी किसन गंगा पूँच लीदार करिवाल सिंद जम्मू कस्मीर समझ पा रहे हैं तो यह महत्पूर पॉइंट है नदी के थर्ड पर आप आजा हैं तो चिनाव नदी के बारे में चिनाव नदी की जो बात करें तो चिनाव नदी की जो लंबाई है वो 1180 किलो मीटर है जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है उद्गमिस्तर क्या है 12 लाचा दर्रे के निकट साहिक नदी है चंद्रभागा जम्मू कस्मीर नमबर फोद जो नदी है वह सत्लूज नदी है क्या है सत्लूज नदी है जिसकी लंबाई 1440-1050 किलोमेटर है उद्गम इस तर इसका क्या है मान सरोवर के निकट राग सताब जो आपको दिख रहा है हैं पर स्क्रीन की इंटरफेस में सत्लूज नदी क्या साहिक नदी क्या है ब्यास इसपीती बसपा हिमाचर प्रदेश पंजाब तो ये आपके यूपी पैट के लिए बहुत जादा इंपोर्टेंट है नमबर फिप गंगा नदी लंबाई इसकी 2510 किलोमीटर है उद्गम इस सर गं यूमना गाराम गंगा गुंती बागंबती गंडग गोशी शोन अलगनंदा भागी रती तो ये इसकी साहिक नदी है यूमना नदी बहुत इंपोर्टेंट नदी है बार बार एक्जाम में पोच्छे जाने वाला कुश्य में गंगा नदी के मिसें तो इसकी लंबाई 375 375 किलोमीटर है उद्गमिस्तर यूमनोत्री ग्लेशियर साहिक नदी चंबल वेतवा के इन टोन्स ग्री काली शिन आशन है बहुत इंपोर्टेंट है नंबर सेमिन गोदावरी नदी ये रिवर का नाम है गोदावरी नदी जो आपको इस पिक्चर के साथ में मैंने स्क् कि कितनी है 1450 किलोमीटर है उद्गमिस्तर इसका नासी की पाडियों से साहिक नदी प्राणहिता पेन गंगा बर्दा बेन गंगा इंद्रावती मंजरा तो आपको इस वीडियो में बहुत अच्छे से जे सैविन रिवर के बारे मैं ने बताया है जो यूपी पैट के लिए बहुत इंपॉर्डेंट है तो आप इसकी प्रेपरेशन कर सकते हैं इनको स्क्रीन स्वाड लेके वीडियो को पॉस्ट करके आप आराम से लिख सकते हैं इसको बहुत इंपॉर्डेंट है थैंक्यू फॉर वाचिंग मैं